नमस्कार, मैं हूं संजय किशोर। एशिया कप में भारत की हार के बाद इतना निराश था कि आपसे मिलने नहीं आ पाया। अब बीसीसीआई के चयनकर्ताओं ने एक और झटका दे दिया है। आईसीसी T20 world cup के लिए भारतीय टीम का ऐलान कर दिया गया है। आईपीएल में गुजरात टाइटंस को चैंपियन बनाने में अहम भूमिका निभाने वाले मोहम्मद शमी और आईपीएल में सबसे महंगे बिके बॉलर दीपक चाहर 15 सदस्यों की वर्ल्ड कप की टीम में नहीं है। दोनों को स्टैंड बाय के तौर पर रखा गया है, यानी किसी को चोट वगैरह लगती है तो उन्हें मौका दिया जाएगा। वहीं संजू सैमसन तो रिजर्व टीम में भी नहीं है। अब यह संयोग है या प्रयोग, संजू चहर शमी वर्ल्ड कप की टीम में नहीं है। इतना ही नहीं, इस साल की शुरुआत में आईपीएल के मेगा ऑक्शन में रिकॉर्ड पंद्रह दशमलव दो पांच करोड़ में बिके इशान किशन भी टीम से बाहर चल रहे हैं। दीपक चाहर नीलामी में चौदह करोड़ में बिके थे। संजू सैमसन को टीम में शामिल नहीं किए जाने पर बवाल मचा हुआ है। आईपीएल में राजस्थान रॉयल्स के कप्तान के रूप में उनका परफॉर्मेंस दमदार रहा था। विकेटकीपर बल्लेबाज सैमसन ने अपनी टीम राजस्थान रॉयल्स को फाइनल में पहुंचा दिया था। संजू सैमसन को नजरअंदाज कर, करते हुए टीम में ऋषभ पंत और दिनेश कार्तिक दोनों को बतौर विकेटकीपर शामिल किया गया है। संजू को टीम से अंदर बाहर किया जाता रहा है। हालांकि जब भी उन्हें मौका मिला है किसी को निराश नहीं किया है। एक नजर डाल लेते हैं टीम में कौन-कौन खिलाड़ी हैं। रोहित शर्मा कप्तान हैं, केएल राहुल उपकप्तान, Virat Kohli, Suryakumar Yadav, Deepak Hooda, Rishabh Pant wicketkeeper, Dinesh Karthik wicketkeeper finisher, Hardik Pandya, Ravichandran Ashwin, Yuzvendra Chahal, Axar Patel, Jasprit Bumrah, Bhuvneshwar Kumar, Harshal Patel और अर्शदीप सिंह। चार खिलाड़ियों को स्टैंड बाय के तौर पर रखा गया है, मोहम्मद शमी, श्रेयस अय्यर, रवि बिश्नोई और दीपक चाहर। तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह और मीडियम पेसर हर्षल पटेल फिट होकर टीम में वापस लौटे हैं। इनके आने से डेथ ओवर में भारत की गेंदबाजी मजबूत होगी। जसप्रीत बुमराह और हर्षल पटेल अनफिट होने के कारण एशिया कप में नहीं खेल पाए थे। इस साल टी ट्वेंटी में भारत के सबसे सफल बॉलर हैं भुवनेश्वर कुमार। 22 मैचों में इकतीस विकेट लिए हैं। हर्षल पटेल दूसरे नंबर पर हैं, उन्होंने 19 विकेट लिए हैं। वहीं युजवेंद्र चहल ने 16 मैचों में 19 शिकार बनाए हैं। रवि बिश्नोई 10 मैचों में 16 विकेट ले चुके हैं। अर्शदीप सिंह इस साल के टॉप फाइव बॉलर्स में शामिल हैं, जबकि जसप्रीत बुमराह इस साल तीन ही टी ट्वेंटी मैच खेल पाए हैं, जिसमें उन्होंने तीन विकेट लिए हैं। इस साल विकेट के लिहाज से नौवें नंबर पर चल रहे रविचंद्रन अश्विन टीम में हैं, लेकिन चौथे नंबर के बॉलर रवि बिश्नोई स्टैंड बाई हैं। कुलदीप यादव के नाम पर भी विचार नहीं किया गया। ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा ने घुटनों का ऑपरेशन कराया है और उन्हें फिट होने में समय लगेगा, लिहाजा उनके नाम पर भी विचार नहीं किया गया। इस साल टी ट्वेंटी में भारत के लिए सबसे ज्यादा रन सूर्य कुमार यादव ने बनाए हैं। सत्रह मैचों में पांच सौ सड़सठ रन।
श्रेयस अय्यर ने 14 मैचों में चार सौ उनचास रन बनाए हैं, जबकि ईशान किशन ने 14 मैचों में ही 430 रन बनाए हैं, लेकिन दोनों टीम में नहीं हैं। रोहित शर्मा चौथे और विराट कोहली पांचवें नंबर पर हैं। कहा जा रहा है कि चयनकर्ताओं ने अनुभव को तरजीह दी है। दूसरे शब्दों में कहें तो एक बार फिर बड़े नामों को प्राथमिकता दी गई है। मैं तो इतना ही कहूंगा कि संजू सैमसन की कमी और रविचंद्रन अश्विन की मौजूदगी टीम को खल सकती है। T20 World Cup 16 अक्टूबर से 13 नवंबर के बीच ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा। आज बस इतना ही। क्रिकेट और स्पोर्ट्स की दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल NDTV India और NDTV Sports हिंदी को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। साथ ही आप ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है एट सेंट किशोर। बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।